गाइस जिस बात का डर था वही हुआ है, यानी ROHIT SHARMA और ईशांत शर्मा आने वाली टेस्ट सीरीज जो ऑस्ट्रेलिया के साथ होने वाली थी, इस सीरीज से बाहर हो चुके हैं और इसका ऑफिशियल स्टेटमेंट बीसीसीआई ने जारी कर दिया है। रीजन ये बताया है कि दोनों ही प्लेयर्स अभी इंजर्ड हैं और फिटनेस इन पर अभी इनकी उतनी खास नहीं है। तो वहीं इसके बाद ROHIT SHARMA का भी बड़ा बयान आया है और इनका टीम में सिलेक्ट ना हो पाना इसको इन्होंने साजिश बताया है। तो क्या कहा है ROHIT SHARMA ने, क्या पूरी न्यूज है उसके बारे में हम बात करें। इससे पहले अगर आप भी मेरी तरह एक आईपीएल फैन है, क्रिकेट फैन है, ROHIT SHARMA के बहुत बड़े फैन है, तो फटाफट अभी इस वीडियो को लाइक कर दे और सभी अपडेट्स लगातार पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गाइस सबसे पहले हम बात करें पूरी खबर क्या है, आपको बता दें ओडीआई सीरीज, टेस्ट सीरीज और टी ट्वेंटी सीरीज खेली जानी है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेहद जल्द और ROHIT SHARMA टीम का हिस्सा नहीं है। बीसीसीआई ने पहले यह बताया था कि ROHIT SHARMA इंजर्ड है और इस कारण से इनको टीम में शामिल नहीं किया गया है, स्क्वाड का हिस्सा नहीं बनाया गया है। तो वहीं इसके बाद टीम सिलेक्शन के बाद ROHIT SHARMA आईपीएल के फाइनल में खेलते हुए नजर आए। फाइनल मुंबई इंडियंस को जिताया, एक मैच विनिंग नॉक खेली और पूरे मैच के दौरान कहीं भी नहीं लग रहा था कि ROHIT SHARMA इंजर्ड है, लेकिन इसके बावजूद भी टीम में सिलेक्ट नहीं किया गया। और ROHIT SHARMA का बयान आया कि वो मुंबई में लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, फिटनेस को बनाए रख रहे हैं, फिटनेस टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इनको टीम में सिलेक्ट नहीं किया जा रहा है। इसके पीछे की रीजन इनको बिल्कुल भी नहीं पता है। तो वहीं इसके बाद बीसीसीआई का यह बयान था कि अगर ROHIT SHARMA fitness test pass कर लेते हैं, इनके बाद वो टेस्ट सीरीज में, ओडीआई सीरीज में, टी ट्वेंटी टीम का हिस्सा होते हुए जरूर से दिखाई दे सकते हैं, लेकिन ये पूरा फिट हो गए। ROHIT SHARMA ने इसके बारे में खुद कहा और इसके बावजूद भी टीम में सिलेक्ट नहीं किया गया इनको। और आज एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया गया कि ROHIT SHARMA, ईशांत शर्मा पूरी तरह से रूल आउट हो चुके हैं टेस्ट सीरीज से, और अगर ROHIT SHARMA अभी टेस्ट पास कर भी लेते हैं तो इनको तीसरा और चौथा टेस्ट ही खेलने को मिलेगा। गाइस अब आपको क्या लगता है इसके पीछे क्या वजह हो सकती है ROHIT SHARMA को टीम में नहीं लिया गया है? कमेंट बॉक्स में अपनी ओपिनियन जरूर से बताएं। सभी अपडेट्स लगातार पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन पर जरूर से प्रेस करके रख लें। धन्यवाद।